अभी पीछे आपने सर सोनम वांगचुक जी का वीडियो तो देखा ही पे, उसके चलते एक मुहिम से छिड़ गई कि अपने को बॉयकॉट करना है चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को, चाइनीज़ गुड्स को, चाइनीज़ इम्पोर्ट को। अब वांगचुक जी ने ये जो गलवान वैली में सारा जो टेंशन चल रहा है बिटवीन इंडियन आर्मी और चाइनीज़ आर्मी, इसके चलते वांगचुक जी ने अपना कंसर्न दिखाया और बोला कि अपने को चाइना के इकोनॉमी को हराना है बाय बॉयकॉटिंग देयर प्रोडक्ट्स, क्योंकि हम जो उनके इतने प्रोडक्ट्स कंज्यूम कर रहे हैं, उनकी इकोनॉमी में इतना पैसा पोर कर रहे हैं, वो घूम फिर के हमारे ही सोल्जर्स के अगेंस्ट में यूज़ हो रहा है कहीं ना कहीं। ये तो बहुत सही कहा उन्होंने, बहुत ही अच्छी जगह पे बैठ के उन्होंने वीडियो बनाया था लद्दाख में।
भारत की बुलेट पावर से भी ज़्यादा वॉलेट पावर काम आएगी, जो नागरिक पैसा खर्चते हैं चीन के सामान को खरीदने में।
और अगर आप वांगचुक जी को नहीं जानते तो मैं आपको बता दूं, सोनम वांगचुक जी, आपने थ्री इडियट्स मूवी देखी होगी, उसमें जो आमिर खान का कैरेक्टर था फुनसुक वांगडू,
वैसे तुम्हारा असली नाम क्या है?
फुनसुक वांगडू।
वो आ, सोनम वांगचुक जी के कैरेक्टर के ऊपर ही, लाइफ के ऊपर ही बेस्ड है। ये एक एनवायरमेंटलिस्ट है, एजुकेशनलिस्ट है और इनोवेटर है, इंजीनियर है। ये लद्दाख में you know environment को लेके, वहाँ के लोकल्स को लेके, ट्राइबल्स को लेके बहुत अच्छा काम करते हैं और उनके लिए मैं उनका बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। और मेरा ये वीडियो अगेंस्ट नहीं है इस मुहिम के, मैं भी चाहता हूँ कि चाइना के ऊपर से हमारी डिपेंडेंसी हटे, बट मैं जो हूँ, मैं भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करता हूँ। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा, मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताऊँगा कि अगर इन केस कभी ट्रेड में बैन लगता है तो अपन लोगों का क्या होगा, क्योंकि हम ऑलमोस्ट नाइन्टी, हमारे जो क्लाइंट्स हैं नाइन्टी परसेंट इम्पोर्ट हमारा चाइना के थ्रू ही होता है। ऑप्शन है और लास्ट तक जरूर रुकेगा क्योंकि मैं लास्ट में आपको जो सोल्यूशन बताऊंगा वो बहुत इंटरेस्टिंग होगा सुनने के लिए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपांकर और आप सब देख रहे हैं मेरा चैनल Global Vyapar, जहाँ पे हम इंटरनेशनल ट्रेड की बात करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात करते हैं, ग्लोबल न्यूज़ की बात करते हैं, जियोपॉलिटिकल न्यूज़ की बात करते हैं। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि अपने को बैन क्या क्या करना है। सबसे पहला क्वेश्चन तो ये है कि चाइनीज हार्डवेयर को बैन करना है, चाइनीज कंप्लीट प्रोडक्ट्स को बैन करना है, चाइनीज ऐप्स को बैन करना है। चलिए सबसे पहले चाइनीज प्रोडक्ट्स को बैन करने की बात करते हैं। चाइनीज जो प्रोडक्ट्स हम ले रहे हैं, चीप, इतने चीप वहाँ पे प्रोडक्ट्स मिलते हैं, वो हम, हम हमको एडिक्शन हो गई है उतने चीप प्रोडक्ट्स को इंडिया में इंपोर्ट करके उनको कंज्यूम करने की, खिलौने हो गए और दूसरी जो सारी चीज़ें हैं। आ, तो इंपोर्ट है कितना हमारा चाइना से, जो हमारा इंपोर्ट है वो है अराउंड सेवेंटी बिलियन डॉलर्स का। हाँ जी, सेवेंटी बिलियन डॉलर्स का। बट देखने वाली बात यह है कि चाइना का जो टोटल एक्सपोर्ट में कंट्रीब्यूशन था ये था ऑन ओनली थ्री परसेंट, सिर्फ थ्री परसेंट उनका टोटल एक्सपोर्ट का कंट्रीब्यूशन है इंडिया को, जो कि सेवेंटी बिलियन डॉलर्स का है। तो आप देखेंगे कि अगर हम एक बार के लिए इंपोर्ट में बैन लगा दें या टैरिफ्स बढ़ा दें तो भी उनको कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब बात करते हैं इंडियन एक्सपोर्ट्स की, जो चाइना को होता है। चाइना इंडिया इंडिया चाइना को around seventeen one seven seventeen billion dollars का, sixteen to seventeen billion dollars का एक्सपोर्ट करता है, जो कि इंडिया का टोटल five point three percent, five point three परसेंट का एक्सपोर्ट है। तो ये आप देखेंगे कि इन इन केस कभी इन केस चाइना रिटेलिएट करता है इन सारी चीज़ों को लेके तो इंडिया को ज़्यादा हिट होगा। ये तो हो गई डायरेक्ट चाइनीज़ कंपनी से माल खरीदने की बात। अब ग्लोबली भी ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जहाँ से हम इंपोर्ट करते हैं, उन कंपनीज़ के जो फिनिश प्रोडक्ट्स हैं उनका जो रॉ मटेरियल है वो भी चाइना से आता है। तो आप कैसे कह सकते हैं कि हम चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को कर देंगे? अगर इनकेस हमने चाइ-, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, अगर हमने चाइनीज़ के साथ अपना ट्रेड बैन कर भी दिया तो उनकी दूसरी कम, दूसरी इकोनॉमीज़ में इतना ज़्यादा होल्ड है, इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है, वो कल की डेट में ताइवान में, इंडोनेशिया में, सिंगापुर में, मलेशिया में, जहाँ से हमारा दूसरा इंपोर्ट भी वहाँ पे कोई एक फर्म खोल लेंगे या कोई इन्वेस्टमेंट कर देंगे और सारा का सारा जो राउटिंग है वो वहाँ से होगा, वहाँ से उनके नाम से आएगा, मेड इन चाइना नहीं होगा, बट इकोनॉमी में पैसा उन्हीं के जाएगा, तब तो हम कैसे करेंगे? तो ये देखने वाली बात है। ये तो गवर्नमेंट को पता ही है, तभी वो नहीं करता, तभी गवर्नमेंट चाहती है कि बातचीत से चीज़ें सुलझ जाए जो भी टेंशन है हमारे बॉर्डर में। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ चाइना के साथ है हमारे टेंशन, हमारा टेंशन तो नेपाल के साथ भी है, पाकिस्तान के साथ भी है। चाइना हमेशा ऐसा करता आया है और करता रहेगा। और चाइना सिर्फ इंडिया के साथ नहीं करता, आप देखेंगे पिछले कुछ दिनों में जब दुनिया पेंडेमिक से जूझ रही थी तो चाइना ने अपने साउथ चाइना सी में जितने हैं, ताइवान हो गया आपका, फिलीपींस हो गया, सबके बॉर्डर्स में और उसने टेंशन बढ़ा दी थी। ये वो करता ही इसलिए है कि ताकि उसकी जो इंटरनल पॉपुलेशन है, जो उनके लोग हैं, उनको अपनी इस चीज़ों से ध्यान हटा के वो ये दिखाए कि हम कितने पावरफुल हैं, हम दूसरों पे वो कर रहे हैं। और वहाँ पे तो आपको पता ही है कि वैसे ही कम्युनिज्म है, कम्युनिस्ट पार्टी का रूल है, तो वैसे ही वहाँ पे ना लेबर लॉज हैं, ना फ्रीडम ऑफ स्पीच है, ना कुछ है, वहाँ तो सीधा जेल में भर देते हैं, कोई बोलने वाली बात नहीं है। तो चाइना के साथ importban करना या चाइनीज़ गुड को बैन करना, मेरे को तो नहीं लगता है इसका कोई सोल्यूशन है। एक बार के लिए चाइनीज़ गुड्स को बैन करने का सोचते भी हैं तो हम लोगों को दूसरी you know देखना पड़ेगा कि हमारे मार्केट में कितना उन लोगों का इन्वेस्टमेंट है, कितना कहाँ कहाँ पे वो लोग कब्जा मार के बैठे हैं। वैसे ही उनका पता है, उनका ग्लोबल डोमिनेंस का उनका तो प्लान है, ये तो कोई छुपी हुई बात नहीं है। जिस हिसाब से वो लोग अफ्रीका में इन्वेस्ट करते हैं, जिस हिसाब से वो लोगों ने वो लोगों ने नेपाल में घुसे हुए हैं, नेपाल के तो पॉलिटिक्स में भी घुसे हुए हैं वो लोग, बाकी संधियाँ कराते हैं। अगर आपको पता होगा कि बीच में जो नेपाल की कम्युनिस्ट पार्टी, नेपाल में भी कम्युनिस्ट पार्टी का रूल है, तो वहाँ की पार्टी भी करने वाली थी, चाइना के you know delegates जाके उनकी इंटरनल मीटिंग करवाई उन लोगों ने, और उनको ये तो चलो बात की बात है। तो चाइना वर्ल्ड की इकोनॉमी में बहुत गहरा घुसा हुआ है, तो इसको बाहर निकालना इतना ईजी तो नहीं होगा, बट हाँ इम्पॉसिबल नहीं है। सोल्यूशंस हमारे पास भी है, सोल्यूशंस के बारे में लास्ट में बात करूंगा, उससे पहले आप जल्दी से फटाक से सब्सक्राइब कर दो, और अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हो ऑलरेडी तो लाइक कर दो और शेयर भी कर दो अपने दोस्तों के साथ, ताकि पता लगे कि यार हम जैसे गरीब लोग भी हैं जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट के इसी से खाना वाना हमारा घर चलता है। तो इम्पोर्ट मत बैन करो, 90% इम्पोर्ट तो हमारा चाइना से ही आता है। मैं नहीं कहता कि चाइना से, बट मैं सोल्यूशन आपको लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। थोड़ा मैं आपको डाटा के बारे में बताता हूँ। स्मार्टफोन दो करोड़, दो लाख करोड़ की, दो लाख करोड़ का मार्केट शेयर है, 72% चाइना का है।
टेलीकॉम इक्विपमेंट में बारह हज़ार करोड़ का मार्केट है, चाइना का शेयर 25 परसेंट है, बहुत बढ़िया। टेलीविज़न पच्चीस हज़ार करोड़, forty to forty five percent China का है। होम अप्लाइंसेस पचास हज़ार करोड़, दस से बारह, चलो इसमें थोड़े थोड़ी सी कमी है इसमें। ऑटो कंपोनेंट्स, जी हाँ, ऑटो कंपोनेंट्स 57 बिलियन डॉलर्स की इंडस्ट्री है, इसमें 26 परसेंट शेयर चाइना का है। मैं इंडियन मार्केट की बात कर रहा हूँ और इंडियन मार्केट में चाइना किस तरह से घुसा हुआ है देखो। इंटरनेट ऐप्स 450 मिलियन डॉलर का, और हर और कहते हैं कि छियासठ परसेंट लोगों के फ़ोन में एक ना एक चाइनीज़ ऐप जरूर है। आपके फ़ोन में है टिकटॉक। फार्मा सबसे बड़ी बात, हम जो आपको पता होगा हाइड्रो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन हम इंडिया कितना चिल्ला चिल्ला के कहते हैं कि हम हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को मैन्युफैक्चर करते हैं इंडिया में, एक्सपोर्ट करते हैं, पता नहीं कितने कंट्रीज़ को हमने ड्यूरिंग this pandemic export किया है। बट आपको पता है कि इसका जो रॉ मटेरियल है एपीआई है, 80 परसेंट हमारे टोटल फार्मा का एपीआई, सिर्फ हाइड्रो हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन नहीं, टोटल फार्मा का एपीआई चाइना से आता है। तो क्या हम 80 परसेंट एटी परसेंट एपीआई China के थ्रू हम इंपोर्ट करते हैं, तो हम क्या उसको भी बंद कर देंगे, दवाइयाँ नहीं बनाएंगे, ऐसे ही मर जाएं? तो ये मुझे लगता है कि वाइबल नहीं है। ये जो सेंटिमेंट है बहुत अच्छी बात है, लोग अपने देश के बारे में सोचते हैं, बट ये डायरेक्ट इंपोर्ट ट्रेड को बैन करना कभी भी कोई सोल्यूशन नहीं होता है। अब आप पूछेंगे कि यार चाइना इतने सस्ते में बनाता कैसे है, तो मैं बता दूं चाइना इतने सस्ते में बना, बनाता कैसे है। चाइना का हिसाब किताब ये है कि वहाँ पे जो रूल है वो है कम्युनिस्ट पार्टी का रूल, कम्युनिज्म है, डिक्टेटरशिप है, तानाशाही है वहाँ पे, बेसिकली तानाशाही, नॉन डेमोक्रेटिक कंट्री है वो। ना वहाँ पे लेबर लॉ है, ना वहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वहाँ पे कुछ नहीं है। वहाँ लोग मजनुआ मजदूरों की तरह काम करते हैं, जितना मर्जी काम करा लो, जितना मर्जी जो करा लो, और आप कुछ बोले नहीं कि सीधा जेल के अंदर। तो इस वजह से वो जो है कंट्री इतना चीप मैन्युफैक्चर करती हैं, सारे के सारे बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर्स उस कंट्री में प्लांट लगाना चाहते हैं क्योंकि वहाँ की पॉलिटिक्स स्टेबल है, पॉलिटिक्स है ही नहीं वहाँ पे, एक ही एक ही पार्टी का रूल है, और वहाँ पे लेबर बहुत सस्ती है, स्किल्ड है, रॉ मटेरियल्स अवेलेबल हैं। तो इस चीज़ को दूर करना मेरे को तो नहीं लगता इतना ईजी है शॉर्ट रन में, लॉन्ग रन में हम कोशिश कर सकते हैं। और ये तो बात हो गई प्रोडक्ट्स की। अब मैं बता दूं इंडियन इन्वेस्टमेंट्स की। अब इंडियन कंपनीज जो है, इंडियन कंपनीज में ओयो हो गया आपका, इंडियन कंपनीज और startups, Paytm, Zomato, delivery big delivery, big basket, policy Bazaar, OYO, Ola, Dream Eleven, इन सब में चाइनीज चाइनीज फर्म्स का इन्वेस्टमेंट है। तो क्या हम इनको भी बैन कर देंगे? नहीं कर सकते यार, इतना आसान नहीं होता चाइनीज़ प्रोडक्ट्स को बैन करना। वो इस तरीके से ग्लोबल ट्रेड में घुसे हुए हैं, बहुत मुश्किल है। आप देख ही रहे हैं उनकी जो पॉलिसीज़ होती हैं लोन देने की, जैसे उन्होंने नेपाल को दे रखा है, जैसे चाहे अभी उनका चल रहा है डैम का प्रोजेक्ट, उसमें बात चल रही है जिसकी पाकिस्तान में, श्रीलंका का एक पोर्ट तो उन लोगों ने वैसे ही कब्जा कर लिया। तो उनकी पॉलिसीज़ हैं ग्लोबल डोमिनेंस की, उसके अगेंस्ट भी बहुत सारी कंट्रीज़ इस टाइम पे ग्लोबली बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। जैसे कि जैसे कि यूएस की एक खुद की कंपनी है US international DFC development financial corporation, वो भी you know developing countries को लोन देती है। जैसे कि उसने भी अफ्रीका में लोन दे रखा है और एशिया पैसिफिक रीजन में, इंडो पैसिफिक रीजन में वो अपना you know presence बढ़ा रहे हैं। इवन चाइना की जो साउथ चाइना पोस्ट है उसने भी कहा था कि जो डीएफसी है वो इंडो चाइना रीजन में अपना प्रेजेंस बढ़ा रहा है, लोगों को लोन दे रहा है। रिसेंटली 350 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट उसने इंडिया में किया है। ये डीएफसी जो है ये डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करता है, direct investment in the sense government को लोन नहीं देता, ये डायरेक्ट प्राइवेट कंपनीज को लोन देता है जिसको चाहिए होता है, जिसमें पोटेंशियल होता है, ग्रोथ पोटेंशियल होता है, इन चीज़ों को देखने के बाद ये लोन देता है। डीएफसी जैसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो अब बढ़ चढ़ के सामने आ रही हैं, दूसरे लोगों को फाइनेंस अल्टरनेट के रूप में सामने आ रही है चाइना के जो इन्वेस्टमेंट है उसके अल्टरनेट में। अब आप बोलोगे यार ये तो चाइना की तारीफ कर दिया आपने, अब सोल्यूशन क्या है? देखिए सोल्यूशन ये है, अपने को तो सबसे पहले इंपोर्ट को डाइवर्सिफाई करना है, एक्सपोर्ट को बढ़ाना है। एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए तो मेक इन इंडिया तो मेरे को तो नहीं लगता इतना सक्सेसफुल रहा है, ये लोकल फॉर वोकल चल रहा है। बाकी आ, अपने को दूसरे आ, क्या कहते हैं कंट्रीज़ के साथ ट्रेड एग्रीमेंट मेरे को लगता है, जैसे कि अपना आफ्टा है, शाफ्टा है, एशियन कंट्रीज़ के साथ ट्रेड एग्रीमेंट है, ऐसे और भी ट्रेड एग्रीमेंट्स करने की ज़रूरत है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर करने की ज़रूरत है ताकि चाइना के ऊपर रिलायबिलिटी कम है आ, कम है। प्लस इंडिया के एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना तो सबसे बड़ी बात है ही है, इंडिया के एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ाना है इंडिया में। प्लस पीछे आपको पता ही होगा ड्यूरिंग पेंडेमिक के आ, कितनी सारी सारी की सारी कितना हमारी इकोनॉमी बंद पड़ी थी, सारी कंपनीज बंद पड़ी थी, टेक्सटाइल कंपनीज भी उसमें से एक थी, बट टेक्सटाइल कंपनीज ने बाउंस बैक किया, पीपीई किट बनाया। पीपीई किट हमारे पास पहले हम इंपोर्ट करते थे चाइना से, अब हम एक दिन में चार लाख पचास हज़ार पीपीई किट बनाते हैं और सेकंड नंबर पे आ गए हैं आफ्टर चाइना पीपीई प्रोडक्शन में। अब मेरे को लगता है इंडिया पीपीई किट का एक्सपोर्ट भी खोलने वाला भी पीछे बात तो चल रही थी। आ, तो इस प्रकार बहुत सारे हमारे पास पोटेंशियल है, पोटेंशियल है, हमें अपने को अपने को चाइना नहीं बनना, चाइना का अल्टरनेट बनना है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बनाना, लेबर लॉस को हटाना नहीं, लेबर लॉस को इंप्रूव करना है। जैसे कि अभी मैं क्या बताऊँ यूपी में जो हुआ है हिसाब किताब, अब वो भी है, अपने को चाइना नहीं बनना है, चाइना का अल्टरनेट बनना है, डेमोक्रेसी को फॉलो करते हुए अपने को मैन्युफैक्चरिंग हब बनना है। अभी पीछे जो एक हज़ार कंपनीज इंडिया में आने की बात चल रही थी, आपको पता है कि ज़्यादा कंपनीज तो नहीं आई है, दो चार कंपनीज ही आई हैं, जिन सौ कंपनीज ने बोला था कि हम आने वाले हैं, पेपर वेपर पे साइन वगैरह भी हो गए थे, लक्समबर्ग वो आर्टिकल भी चल रहा था, India India offers land twice to Luxembourg, Luxembourg एक कंट्री है यूरोप में, उसका ट्वाइस लैंड इंडिया ने ऑफर किया है for this countries, for this companies who are escaping from China. तो ये सारी चीज़ें हैं, अपने को अपने अंदर पोटेंशियल है, अपने अंदर ऐसा नहीं है कि पोटेंशियल नहीं है। बीच में हमारे अंदर सैनिटाइज़र की जो फर्म्स है वो भी खूब बढ़ चढ़ के सामने आई है। ट्राइबल ट्राइबल एरिया से सैनिटाइज़र हम अल्कोहल इम्पोर्ट किया है, अल्कोहल बना जो दारू वारू वाली कंपनीज थी, दारू बियर वाली कंपनीज, उनसे भी हमने अल्कोहल You know local companies ने अल्कोहल प्रोक्योर करके उस पर सैनिटाइज़र बनाया है। तो अपने अंदर वो है, पोटेंशियल तो है अपने अंदर, और देखते हैं कि इंडिया कैसे करता है। बट importban और ट्रेड बैन करना मुझे नहीं लगता ये एक वायबल ऑप्शन है। आप लोगों को क्या लगता है आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताना, और आपको अच्छा लगे तो वीडियो लाइक ज़रूर कर देना। मेरा नाम है Dipankar, signing off, thank You So Much for watching.